दोस्तों अगर एक्सेल में अगर आपको चेक करना हो जो टोटल है, ठीक है, कहाँ से वैल्यू रेंज ले रही है, सब्जेक्ट वन से ले रही है या सब्जेक्ट टू से ले रही है, ठीक है, तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे कंट्रोल स्क्वायर ब्रैकेट लेफ्ट, ठीक है, control square bracket left, this is the value. Vice versa अगर आप मुझे वैल्यूज़ का टोटल कहाँ पे आ रहा है तो मुझे control square bracket right press करूँगा, ठीक है, तो मुझे ऑटोमेटिकली वैल्यू शो करेगा। अगर आप दोस्तों mac book यूज़ कर रहे हो तो उसके लिए शॉर्टकट कीज सेम है, ठीक है, ये कुछ इस तरह से आपको शो करेगा।